जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. आज हम बात करेंगे सालखन मुर्मू के उस विवादित बयान की जिसमें उन्होंने जैन मंदिरों को ध्वस्त करने की चेतावनी दी है, और साथ ही बात करेंगे आदिवासियों के महारैली की जो 5 मार्च को वो निकालने जा रहे हैं। क्या है इसका मुद्दा और क्यों आदिवासी उबल रहे हैं, इस पर करेंगे चर्चा। लेकिन उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट के जरिए मुझे बताते रहिए कि वीडियोस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है। तो शुरू करते हैं Jan-Man Ki Baat. आज बात करेंगे सालखन मुर्मू के, पूर्व सांसद सालखन मुर्मू के विवादित बयान की, जिसमें उन्होंने कहा है कि पारसनाथ बचाने के लिए, मरांगबुरु बचाने के लिए वे जैन मंदिरों को ध्वस्त कर देंगे। जी हां, ये विवादित बयान आज सालखन मुर्मू ने एक वीडियो जारी करके दिया। वीडियो में उन्होंने हेमंत सोरेन सरकार पर आरोप लगाया कि उसने पारसनाथ पहाड़ को जैनियों के हाथों बेच दिया है और इसके साथ ही सालखन मुर्मू ने चेतावनी दी है कि वह 11 फरवरी से बेमियादी रेल रोको आंदोलन चलाएंगे। उधर आज ही रांची में आदिवासी समन्वय समिति की एक बैठक हुई। बैठक में आदिवासियों से जुड़े अन्य मुद्दों के अलावा कुर्मी को एसटी दर्जे की मांग जो वो कर रहे हैं कुर्मी, उसका भी विरोध किया गया। सालखन मुर्मू ने भी आरोप लगाया है कि हेमंत सोरेन सरकार कुर्मी को आदिवासी बनाने का षड्यंत्र रच रही है। आदिवासी समन्वय समिति ने भी चेतावनी दी है कि अगले 5 मार्च को आदिवासी बचाओ महारैली निकाली जाएगी। यानी कुल मिलाकर आदिवासी नेता अभी फिलहाल हेमंत सोरेन सरकार पर हमलावर दिखाई दे रहे हैं। तो सुनते हैं पहले कि सालखन मुर्मू क्या चेतावनी दे रहे हैं और हेमंत सोरेन और सोरेन परिवार पर क्या आरोप लगा रहे हैं। सुनेंगे सालखन का वीडियो, उसके बाद फिर करेंगे आगे की बात।
मारंगबुरु पारसनाथ पहाड़ को जैनों के कैद से मुक्त करने और 2023 में हर हाल में आदिवासियों के प्रकृति पूजा धर्म सरना धर्म कोड को लागू करने के लिए सेंगेल 11 फरवरी 2023 से अनिश्चितकालीन रेल-रोड चक्का जाम करने को बाध्य है। यह हमारा संविधान सम्मत अधिकार है। सोरेन सरकार ने हम आदिवासियों के ईश्वर मारंगबुरु को जैनों के हाथ बेचने का पाप किया है। दिसम गुरु ने पहले 3.5 करोड़ रुपयों में उन्नीस में झारखंड बेचा था, जेल गया था। अब JMM के एमएलए, एमपी और मुख्यमंत्री तालझारी गांव, लालमटिया थाना, गोड्डा जिला की जमीन को 19 जनवरी 2023 से जबरन बुलडोजर लगाकर आदिवासियों से छीनने का काम कर रहे हैं। कुर्मी को एसटी बनाने के पीछे भी सोरेन परिवार का षड्यंत्र है। हम सोरेन परिवार को सर्वत्र बेनकाब करने को मजबूर हैं। लूट झूठ और भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे सोरेन परिवार के पतन के बगैर आदिवासी मूलवासी का उत्थान असंभव है। दिसोम गुरु, ईसाई गुरु और गांव-गांव में वंशानुगत जमे हुए अधिकांश अनपढ़ पियक्कड़ माझी हड़ाम अर्थात आदिवासी ग्राम प्रधान आदिवासी समाज को बर्बाद कर रहे हैं। इनका विरोध जरूरी है। हमारे ईश्वर मारंगबुरु, हमारा सरना धर्म और हमारी धार्मिक और प्राकृतिक आस्था और विश्वास पर किसी के द्वारा चोट करना अब हम आदिवासी और बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। मारंगबुरु हमारे लिए राम मंदिर से कमतर नहीं है। राम मंदिर आंदोलन की तरह मारंगबुरु आंदोलन भी आक्रामक हो सकता है। यदि हमें मजबूर किया जाएगा तो राम मंदिर आंदोलन के दौरान जैसे बाबरी मस्जिद को ध्वस्त किया गया, हम भी मजबूर जैन मंदिरों को ध्वस्त कर सकते हैं। क्योंकि मारंगबुरु पर पहला अधिकार हम आदिवासियों का है, जैनों का नहीं है। अंततः 11 फरवरी 2023 से सेंगेल द्वारा आहूत रेल रोड चक्का जाम जोरदार होगा।
तो आपने देखा कि सालखन मुर्मू सीधे तौर पर हेमंत सोरेन सरकार पर आरोप लगा रहे हैं, पारसनाथ पहाड़ को बचाने के लिए जैन मंदिरों को ध्वस्त करने की बात कर रहे हैं और आ, उन्होंने ये भी कहा कि दिशोम गुरु शिबू सोरेन ने झारखंड आंदोलन को बेच दिया और इसी तरह की कई और बातें वे कह रहे हैं। बता दें कि सालखन मुर्मू फिलहाल हाशिए पर चल रहे हैं और अपने विवादित बयानों के लिए उन्हें ज्यादा जाना जाता है, बजाय इसके कि आदिवासियों में उनका ज्यादा जनाधार है। और इसी यही कारण है कि वे इस तरह के बयान देकर लोगों का ध्यान, मीडिया का ध्यान अपनी तरफ खींचते हैं। लेकिन जैसे जैसे चुनावी साल नजदीक आ रहा है, सियासत का पारा चढ़ता जा रहा है। एक तरफ हेमंत सोरेन 1932 के खतियान को लेकर भारतीय जनता पार्टी और राज्यपाल को निशाना बनाए हुए हैं। अपनी खतियानी जोहार यात्राओं में वह इस बात को लगातार उठा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी बिहारी लोगों की और बाहरी लोगों की समर्थक है और वह नहीं चाहती कि राज्य में 1932 का खतियान लागू हो और यहाँ के आदिवासी मूलवासी झारखंड सरकार की नौकरियों में आएं। हेमंत सोरेन लगातार आदिवासी और आदिवासियत की बात करते हैं, आदिवासी हितों की बात करते हैं, सरना धर्म कोड की बात कर रहे हैं, संस्कृति और परंपरा के संरक्षण की बात करते हैं और साथ ही जल, जंगल और जमीन की बात करते हैं, अपने पुरखों के आंदोलन की बात करते हैं।
लेकिन वहीं कुछ आदिवासी ऐसे भी हैं, कुछ आदिवासी नेता ऐसे हैं जिनका आरोप है कि हेमंत सोरेन और उनकी सरकार आदिवासियों की सबसे बड़ी दुश्मन है। तो आज के दिन दो अलग-अलग आदिवासी समूहों के अंदर से हेमंत सोरेन सरकार के लिए चेतावनी के स्वर उभरे हैं। आज रांची में आदिवासी समन्वय समिति ने एक बैठक की और ऐलान कर दिया कि 5 मार्च 2023 को आदिवासी बचाओ महारैली की जाएगी। और इस आंदोलन में आदिवासियों के धर्म कोड के साथ-साथ जल जंगल जमीन का मुद्दा तो शामिल है ही, लेकिन इस महारैली के पीछे सबसे बड़ा जो मुद्दा है वह कुर्मी को आदिवासी दर्जा दिए जाने की मांग का है। पूर्व मंत्री गीताश्री उरांव कहती हैं कि जब झारखंड बना था तो 32 जनजातियां थीं, आज उनकी संख्या बढ़कर 42 हो गई है। अभी कुर्मी सामने दिख रहे हैं आदिवासी दर्जे की मांग करते हुए, लेकिन 8-9 और जातियां ऐसी हैं जो एसटी दर्जे की मांग कर रही हैं और उन्हें अगर यह दर्जा मिल गया तो झारखंड से असली आदिवासी, खांटी आदिवासी लुप्त हो जाएगा। उनकी पहचान, उनका धर्म, उनकी जमीनें, उनकी संस्कृति सब कुछ लूट ली जाएगी। पंचायतों से लेकर विधानसभा तक और नौकरियों में आरक्षण तक सब पर कुर्मी और ऐसी ही बाहरी जातियों का बोलबाला हो जाएगा, अधिकार हो जाएगा, कब्जा हो जाएगा। तो आइए सुनते हैं गीताश्री उरांव की बात। और जो बात गीताश्री उरांव कह रही हैं, लगभग वही बात आदिवासी बचाओ महारैली के दूसरे नेता लक्ष्मी नारायण मुंडा और देव कुमार धान भी कह रहे हैं। तो आइए उनकी बातें सुनते हैं।
बात आई है कि आदिवासी बनने का दावा जो कुर्मी समुदाय कर रहा है और जो कई ऐसे अनेक समुदाय हैं जो आज आदिवासी बनने का दावा कर रहे हैं, ये सारे दावे जो हैं 2000 में जब झारखंड अलग राज्य बना, जब उसको पांचवी अनुसूची का दर्जा मिला और जब ये बात स्पष्ट हो गई कि आदिवासी समुदाय का ही व्यक्ति जो है मुख्यमंत्री के पद पे बैठ सकता है, तब से ये सारी राजनीति और ये कायावाद जो है चालू हुए हैं। निश्चित रूप से जो खाटी आदिवासी हैं, जिनके पूर्वजों ने इतिहास रचा है अपने जल जंगल ज़मीन और अपने अस्तित्व को बचाने के लिए, हमें ये खतरा महसूस हो रहा है कि जो लोग आएंगे, जो आ, नहीं हैं और दावा कर रहे हैं, तो उनके आने से हमारे ज़मीन संबंधी जो हैं, ज़मीनी तो लुटेंगे ही, हमारे जो संविधान अधिकार भी लुटेंगे और इस बात की भी तुष्टिकरण होगी क्योंकि जितने भी ग्रुप आ रहे हैं, जैसे झारखंड जब बना तो 32 जनजातियों को, जिसमें से 9 प्रिमिटिव ट्राइब्स जो हैं, आदिम जनजाति के ग्रुप को जो है समुदाय को चिन्हित किया गया। पिछले वर्ष 2022 में 32 से 42 अन्य समुदाय को जोड़ा गया। अब ये 2023 है, कुर्मी सिर्फ सामने दिख रहा है, मगर लाइन में अभी आठ नौ और भी हैं, तो यानी बयालीस से बावन बनने में यहाँ पर देर नहीं लगेगी। तो फिर यहाँ पर जो असली आदिवासी है उसके अधिकार तो छिन जाएंगे सारे। तो उसका प्रतिकार करने के लिए, उसका विरोध करने के लिए सरकार जो इस तरह के राजनीतिक दबाव में आ रही है, सही गलत क्या है इस पे विचार नहीं हो रहा है।
रैली आदिवासी समुदाय के ऊपर ऐतिहासिक रूप से उसके संस्कृति, उसके हक अधिकार को छीनने की जो कोशिश हो रही है, उसी के खिलाफ ये रैली आयोजित है। और जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि कुर्मी कुर्मी महतो जाति के द्वारा बड़े पैमाने पर विभिन्न कार्यक्रम के द्वारा तमाम राजनीतिक पार्टियों को दबाव बनाकर आदिवासी बनने का, ScheduledTribe में घुसने का जो प्रयास हो रहा है, उसी के खिलाफ मूल रूप से आयोजित है।
तो ऐसे समय में जब राज्य में 1932 का खतियान एक बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है और भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे की काट तलाश रही है, इसकी काट खोजने में व्यस्त है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो बार झारखंड का दौरा कर चुके हैं एक महीने के अंदर। उन्होंने संथाल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा उठाया, नौकरियों की बात की कि हेमंत सरकार नौकरियां नहीं दे सकती है तो वो गद्दी छोड़ दे, हम नौकरियां देंगे। उन्होंने सोरेन परिवार को भ्रष्टाचारी बताया, लेकिन हेमंत सोरेन के 1932 के मुद्दे के आगे BJP के हमलों में अभी बहुत जान दिखाई नहीं देती है। लेकिन सोरेन सरकार के सामने कुर्मी को, कुड़मी को एसटी का दर्जा दिए जाने का मुद्दा एक बहुत बड़ा सिरदर्द बन सकता है। फिलहाल कुड़मी भाजपा से नाराज है। उन्हें लग रहा है कि केंद्र में सरकार होने के बावजूद भाजपा उन्हें एसटी में शामिल नहीं करना चाहती। बता दें कि कुर्मियों को एसटी दर्जा दिए जाने के मामले पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का एक बयान आया था। अपने बयान में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा था कि इस मुद्दे पर राजनीति हो रही है। उन्होंने साफ तौर पर इस मामले में कुछ नहीं कहा, सिर्फ इतना ही कहा कि इस मुद्दे पर राजनीति हो रही है। बता दें कि आदिवासी बहुल राज्य झारखंड, इससे सटे बंगाल और उड़ीसा में रहने वाले कुड़मी जाति के लोग इन दिनों अनुसूचित जनजाति यानी एसटी में शामिल करने को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। तीनों ही राज्यों में कुड़मी जाति पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी में शामिल है और लंबे समय से इनकी मांग है कि इन्हें अनुसूचित जनजाति यानी आदिवासी स्टेटस दिया जाए।
कुड़मी जाति के लोगों ने तीनों राज्यों में आंदोलन के लिए एक संयुक्त संगठन बनाया है, जिसका नाम है आदिवासी कुड़मी संगठन। पिछले साल सितंबर में पाँच दिनों का रेल रोको आंदोलन इस संगठन के बैनर तले किया गया था पश्चिम बंगाल में। उसके बाद दिल्ली में जंतर मंतर पर एक बड़ा प्रदर्शन किया गया था। पूर्व सांसद शैलेंद्र महतो, जो कुड़मी आदिवासी संगठन के एक प्रमुख नेता हैं, वे कहते हैं कि कुड़मी जाति 1950 के पहले एसटी की श्रेणी में शामिल थी, बाद में इस जाति को अलग करके ओबीसी में शामिल कर दिया गया। कुड़मी जाति के लोगों का जो आंदोलन है एसटी में शामिल करने का, वह 14 सितंबर 2022 के बाद तेज हुआ है, जब मोदी कैबिनेट ने हिमाचल प्रदेश की हट्टी, तमिलनाडु की नारी कोरवन और कुरीविक्करन और छत्तीसगढ़ की बिंझिया, उत्तर प्रदेश की गोंड और कर्नाटक की बेट्टा करुबा जाति को एसटी में शामिल करने का फैसला किया, सहमति दी। आपको बता दूँ कि साल 2005 में झारखंड की सरकार, अर्जुन मुंडा की सरकार और वर्ष 2007 में पश्चिम बंगाल की सरकार ने यह प्रस्ताव केंद्र को भेजा था कि कुड़मी जाति को एसटी में शामिल किया जाए। अब झारखंड में कुड़मी जाति के लोगों के आंदोलन ने आदिवासी समाज में प्रतिक्रियावाद को जन्म दे दिया है। इसका विरोध कर रहे आदिवासी नेताओं का कहना है कि कुड़मी जाति आदिवासियों से सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, आध्यात्मिक, बौद्धिक और वैचारिक तौर पर बिल्कुल मेल नहीं खाती। इनका रहन सहन, रीत रिवाज, धर्म, संस्कृति, परंपरा और सभ्यता आदिवासियों से बिल्कुल भिन्न है, बिल्कुल अलग है। इसलिए एसटी में शामिल किए जाने की इनकी मांग असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। आदिवासी समुदाय के लोगों ने भी 27 सितंबर 2022 को रांची के मोरहाबादी मैदान में एक दिवसीय उपवास और धरना किया था, बहुत बड़ा कार्यक्रम था। इसके अलावा भी अलग-अलग हिस्सों में झारखंड के ऐसे कई विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, पहले भी हुए हैं। तो बहरहाल कुर्मी बनाम आदिवासी के इस विवाद ने झारखंड में 1932 को लेकर पहले से गर्म राजनीति को और तपा दिया है और गर्म कर दिया है। अब आगे यह कौन सा नया गुल खिलाता है? क्या हेमंत सोरेन और उनकी पार्टी को इसका चुनावी फायदा मिलेगा या फिर BJP इसका फायदा उठा ले जाएगी, या इस मुद्दे को उठाकर सालखन मुर्मू, गीता श्री उरांव और दूसरे आदिवासी नेता जो फिलहाल हाशिए पर चल रहे हैं, जो किसी मुख्य धारा की राजनीति में नहीं है, क्या वे इसके बहाने अपनी राजनीतिक जमीन तैयार कर रहे हैं, अपना राजनीतिक वजूद तलाश रहे हैं? तो जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएगा, तस्वीर और साफ होती जाएगी और मैं आपको समय-समय पर इसके बारे में और जानकारियां देता रहूंगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और देखते रहिए Jan-Man Ki Baat मेरे यानी आनंद कुमार के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।